हाई, मेरा नाम डॉक्टर समीता शाह है, मैं पूने की सीनियर अप्सेटिशन और गानेकॉलेजिस्ट हूँ, पिछले 25 साल से मेरा ट्लिनिक पूने के आउंद एरिया में है, आज मैं आपसे कुछ इंपोर्टन इंफोर्मेशन शेयर करना चाहूंगी, Importance of DHA in Pregnancy and Lactation, DHA एक ऐसा मॉलेक्यूल है, जो शरीर के लिए वाइटल है और ज्यादा तर दिमाग में पाया जाता है, DHA गर्भावस्था के दवरान और भी महत्वपुर्ण है, क्योंकि दिमाग का 70% हिस्टा गर्द में ही बन जाता है, जैसे कि आप देख रहे हैं, यहा का anatomical development हो चुका है, पूरे 9 महने तक बच्चे को DHA प्लासेंटा द्वारा दिया जाता है, यह 4th month, 5th month और 6th month का development है, यहाँ देखिए, आप प्लासेंटा देख सकते हैं, अंबिलिकल कॉर्ड देख सकते हैं, अंबिलिकल कॉर्ड बच्चे को प्लासेंटा से डोड़ता है और यह प्लासेंटा के द्वारा बच्चे को DHA मिलता है, 7th month, 8th month and 9th month, at the end of 9th month, 70% of the brain is already developed, DHA का महत्व यही पर खतम नहीं होता, डिलिवरी के बाद भी बच्चे के ब्रेन का development पहले 2 साल तक 15% होता है, इस दवरान शीशु को DHA मा के दूद द्वारा ही मिलता है, रिसर् जो कि जरूरत से बहुत कम है, इसलिए मैं strongly recommend करती हूँ कि हर गर्भवती महिला ने गर्भावस्ता और स्तनपान के दवरान 400 mg DHA जरूर लेना चाहिए, पर ज्यादातर DHA supplements मचली से बने होने के कारण गर्भवती महिलाओं की nausea vomiting की शिकायत बढ़ जाती है, भारत में बहु कोई vegetarian source का DHA supplementation मिल जाए, तो हमारी गर्भवती महिलाओं गर्भावस्ता और स्तनपान के दवरान ये supplementation लगातार और खुशी से लेती रहेगी